दोस्तों, सबसे पहले तो आप सभी को हैप्पी दिवाली। रोशनी के इस त्यौहार में आपके जीवन में भी बहुत सारी रोशनी बिखरे, ऐसी मंगल कामनाएं करता हूँ। और ये जो आने वाला दौर है इसमें आप स्टॉक मार्केट से बहुत सारे पैसे कमाएं। जो भी स्टॉक में आप दाव लगाएं उसमें आपको अच्छा रिटर्न मिले, ऐसी मंगल कामनाओं के साथ में आज हम इस वीडियो को शुरू करेंगे, जिसमें आज हम infosys और wipro को डिस्कस करेंगे। क्या मुहूर्त ट्रेडिंग में इन स्टॉक में दाव लगाना चाहिए? वैसे अगर आप देखें तो पिछले एक साल में आईटी सेक्टर में हमने बहुत ज़्यादा गिरावट देखी। अब क्या इस गिरावट का हमें फ़ायदा उठाना चाहिए? क्या आने वाले समय में आईटी सेक्टर में तेज़ी आ सकती है? यहाँ पे बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है infosys को लेकर, उसको डिस्कस करने वाले हैं। साथ में wipro से भी बड़ी खबर है, उसको भी समझेंगे और आने वाले समय में क्या संभावना बन रही है। तो यहाँ पे सबसे बड़ी जो पॉजिटिव खबर बाजार के लिए यह है कि इंटरनेशनल मार्केट में फ्राइडे को बहुत ही ज़बरदस्त क्लोजिंग हमने देखी है। डाउ जोन्स की बात करें तो 31,082 के स्तर पर क्लोजिंग थी, जहाँ पे 2.47% की बम्पर तेजी देखी। S and P 500 index की बात करें तो 3,752 के स्तर पर 2.37% की तेजी थी। नस्डेक कंपोजिट की बात करें तो 10,859 के स्तर पर 2.31% की ज़बरदस्त तेजी थी। रसेल 2000 इंडेक्स की बात करें तो 1742 के स्तर पर 2.22% की तेजी। तो आप देख सकते हो कि सारे के सारे इंटरनेशनल इंडेक्स में 2% से ज़बरदस्त की तेजी थी। और ऐसे में मुहूर्त ट्रेडिंग में तो ऑलरेडी वैसे भी हमें हमेशा पॉजिटिव शुरुआत देखी हमने, क्योंकि लोग मुहूर्त में खरीदारी करते हैं, बिकवाली करना कोई पसंद नहीं करता है। ऐसे में आप देखें तो यहाँ पे आज अच्छी शुरुआत भी होगी और क्लोजिंग भी शानदार रहने की पूरी संभावना है। और इस मुहूर्त ट्रेडिंग में हमें क्या infosys में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? infosys की अगर हम बात करें तो 1500 के आसपास स्टॉक मिल रहा है आपको। और इसकी अगर हम जर्नी को देखें तो ईयर 2000 में स्टॉक 144 के आसपास था और उसके बाद अगर आप देखें तो 2006 में स्टॉक की प्राइस 280 के आसपास आई, यानी एक तरह से देखें तो स्टॉक की प्राइस दुगना हुई 6 साल के अंदर। उसके बाद अगर आप देखें तो 2010 में 430 के आसपास स्टॉक गया और लगभग वहाँ से आपको दुगना होता हुआ दिखाई देगा 2010 के आसपास। उसके बाद अगर हम देखें तो 2016 में ये 571 के आसपास चला गया। तो इस हिसाब से देखें तो लगभग एक तरह से बैंक से जो रिटर्न मिलता है उससे अच्छा रिटर्न हमने देखा है, लगभग शानदार रिटर्न देखा है, लेकिन इतनी बड़ी कोई तेज़ी नहीं बनी पिछले कई सालों में 2016 तक की अगर हम भी बात करें, और 2019 में 805 तक स्टॉक चला गया। तो यहाँ पे आप ये देख सकते हो 2000 में जो इसने 144 से शुरुआत की थी वो यहाँ पे 2019 आते आते यहाँ पे आपको 800 तक जाता हुआ दिखाई दिया, तो रिटर्न अच्छा मिला। लेकिन उसके बाद में कोविड काल आया, कोविड काल में स्टॉक में बड़ी गिरावट हो गई और आप देख सकते हो कि 658 के आसपास स्टॉक चला गया 2020 में। लेकिन उसके बाद जो तेज़ी बनी वो माइंड ब्लोइंग है, बहुत ही ज़बरदस्त तेज़ी बनी।
साढ़े छः सौ के आसपास का स्टॉक उन्नीस सौ तक चला गया, यानी वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड की इसने हाई बनाई, यानी एक तरह से देखें तो तीन गुना रिटर्न दिया ज़बरदस्त, और वो भी सिर्फ दो साल में। तो ये सबसे शानदार गोल्डन पीरियड था आईटी सेक्टर के लिए और दूसरे स्टॉक के लिए भी। कोविड काल के बाद में बहुत बड़ी हमने तेज़ी देखी, तो आने वाले समय में ऐसी तेज़ी की संभावना कर सकते हैं, क्योंकि स्टॉक में करेक्शन भी हो चुका है। आने वाले समय फिर से पॉजिटिव माहौल बन सकता है, तो आपको infosys में निवेश करना चाहिए। अब यहाँ पे एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। infosys ने अपने एम्प्लॉयज़ के लिए मान लिया है कि वो जो एम्प्लॉयज़ है वो दूसरी कंपनी में भी काम कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए टर्म्स कंडीशन रखी गई है। यानी कोई दूसरी कंपनी में काम करना चाहता है अपने समय में, यानी कंपनी का जो टाइम पूरा हो जाने के बाद उनके पास अगर वो टाइम बचता है और वो काम करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, लेकिन अपने मैनेजर से आप उनको डिस्कस करना होगा, उनको सारी की सारी कंडीशन समझानी होगी। जिस कंपनी में वो काम कर रहे हैं उनके साथ में infosys के हितों में कोई टकराव ना हो, ये सारी बातें क्लियर होने के बाद अगर उनको ये मंजूरी मिल जाती है तो वो दूसरी कंपनी में भी ये जॉब अपना कर सकते हैं, यानी डुअल जॉब के तरह एम्प्लॉयज़ के लिए मंजूरी दे दी है, जो एक तरह एम्प्लॉयज़ के लिए गुड न्यूज़ निकल के आ रही है। दूसरी एक और बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, ऋषि सुनक पीएम रेस में सबसे आगे है, जो ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बन सकते हैं। एक तरह से देखिए तो ये फाइनल भी हो चुका है कि वही बनेंगे, क्योंकि उनकी लीड बहुत मजबूत है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि नारायण मूर्ति जो फाउंडर है infosys के, उनके दामाद है ऋषि सुनक, और उनकी जो वाइफ है वो यूके का बिजनेस संभालती है infosys का। तो ऐसे में अगर ऋषि सुनक ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बन जाते तो उसके लिए infosys के लिए काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव खबर निकल कर आएगी। एक तरह से देखें तो प्लस पॉइंट होगा infosys के लिए। और infosys के अगर कंपनी की तरफ से ही कोई पीएम है तो infosys को बेनिफिट मिलना तो यहाँ पे लाजमी है। ऐसे में एक मॉरल बूस्ट भी होगा, प्राइस बढ़ेगी, यानी infosys में तेज़ी की संभावना बन सकती है इस खबर के बाद में। और यहाँ पे जो कल इसकी वोटिंग होगी, एक तरह से देखें तो करीब 144 जो वहाँ के सांसद हैं उनका समर्थन मिल चुका है ऋषि सुनक को, जबकि 100 का आंकड़ा चाहिए जीतने के लिए। तो एक तरह से ये जीत पूरी तरह से फाइनल ही है। ब्रिटेन के जो पूर्व प्रधानमंत्री है बोरिस जॉनसन, वो भी थे रेस में, लेकिन उन्होंने अपना नाम वापस ले लिया। उसके बाद में जीत लगभग ऋषि सुनक की फाइनल है। और ऐसे में अगर आप देखें तो यहाँ पे infosys के लिए पॉजिटिव खबर निकल कर आएगी। यहाँ पे अगर रिजल्ट देखें तो infosys ने काफ़ी अच्छा दिया इस बार। रिवेन्यू इनका 455.5 करोड़ रुपीज़ का रहा है, जहाँ पे 13.93% की हमें ईयर ऑन बेसिस पे बढ़त देखने को मिली। नेट इनकम 74.8 करोड़ रुपीज़ की रही, जहाँ पे 2.05% की ईयर ऑन बेसिस पे हमें बढ़त देखने को मिली। और डायलूटेड ईपीएस 0.18 रहा, जहाँ पे 5.88% की ईयर ऑन बेसिस पे बढ़त देखने को मिली। लेकिन नेट प्रॉफिट मार्जिन में कुछ कमी रही, 16.42 का रहा, जहाँ पे 10.42% की ईयर ऑन बेसिस पे गिरावट देखने को मिली। ओवरऑल देखें तो रिजल्ट काफ़ी अच्छा था और आने वाले समय infosys में बड़ी तेजी भी बनेगी। तो आपको मुहूर्त ट्रेडिंग में infosys में जरूर निवेश करना चाहिए। आईटी सेक्टर में जो गिरावट होनी थी हो चुकी है, आने वाले समय डेफिनेटली तेजी की संभावना बनेगी। अब हम चलेंगे wipro की तरफ। wipro की प्राइस 382 की है फ्राइडे के दिन की क्लोजिंग। और wipro की भी अगर हम बात करें तो 11 फरवरी 2000 ये 227 के आसपास स्टॉक था। और उस समय देखें तो wipro की जो प्राइस है वो आप समझ सकते हो infosys से भी ज़्यादा थी। लेकिन उसके बाद में अगर देखें तो स्टॉक के अंदर गिरावट हुई और ये 2007 में 140 के आसपास स्टॉक था, यानी काफ़ी नीचे आया स्टॉक। और फिर आप देखें तो 2015 में स्टॉक की प्राइस फिर से 231 के आसपास आई, स्टॉक फिर से बढ़ा। और यहाँ पे अगर हम देखें तो 2019 में कोविड काल के पहले ये 284 के आसपास स्टॉक था। उसके बाद आप देखें तो कोई खास प्रदर्शन नहीं देखा, लेकिन ये आपको ध्यान रखना, इस दौरान लगातार बोनस भी मिला और इस वजह से लोगों के शेयर की क्वांटिटी बढ़ी और इस वजह से वही उनको प्रॉफिट हुआ। प्राइस भले ना बढ़े, लगातार उनको बोनस मिला और उस बोनस की वजह से उनकी शेयर की क्वांटिटी बढ़ती गई। आपके नॉलेज में ये बात होनी चाहिए। तो यहाँ पे कोविड काल में 2019 में 284 के आसपास स्टॉक था, वहाँ से जब गिरा तो ये 177 के आसपास आ गया। और उसके बाद जो तेज़ी बनी 2020 के बाद, कोविड काल के बाद दो साल में, वो तो स्टॉक बहुत ही ज़बरदस्त दौड़ा, 731 तक नाइन तक चला गया। तो 170 का स्टॉक सात सौ उनचालीस तक चला गया, बहुत ही ज़बरदस्त रिटर्न दिया गया। उसके बाद जो गिरावट शुरू हुई तो ऊपर के लेवल से अभी आधी कीमत में मिल रहा है। तो ऐसे में आपको infosys में निवेश करना चाहिए। यहाँ पे infosys 5G के लिए भी बहुत सारे इक्विपमेंट बना रही है एच एफ सी एल के साथ मिलकर, का फ़ायदा मिलने वाला है wipro को। 5G इस नए ज़माने की एक नई टेक्नोलॉजी है, आने वाले समय इसका बेनिफिट बहुत ज़्यादा मिलने वाला है। तो ऐसे में wipro की तेज़ी बनेगी ही बनेगी। तो लॉन्ग टर्म का ये लेके आपको wipro में निवेश करना चाहिए। अब एक बार हम इसके रिजल्ट को देखें तो आंकड़े इस बार काफ़ी ज़्यादा निराशाजनक थे और इस वजह से हमने गिरावट भी देखी। रेवेन्यू इनका 22.54 थाउजेंड को बीस का था, जहाँ पे 14.6% की हमने ईयर ऑन बेसिस पे बढ़त देखी, लेकिन नेट इनकम में गिरावट थी। 2.66 थाउजेंड रुपीज़ की जो नेट इनकम थी उसमें 9.27% की गिरावट देखने को मिली। डायलूटेड ईपीएस का 4.85 का रहा, जहाँ पे 9.35% की ईयर ऑन बेसिस पे गिरावट देखने को मिली। नेट प्रॉफिट मार्जिन 11.8% रहा, जहाँ पे 20.81% की ईयर ऑन बेसिस पे गिरावट देखने को मिली। तो यहाँ पे इस बार प्रॉफिट में गिरावट देखने को मिली और इस वजह से कुछ दबाव तो देखने को मिला, लेकिन infosys और wipro दोनों ही इस लेवल पे काफ़ी अच्छे लग रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा करेक्शन हो चुका है। जल्दी यहाँ पे अच्छी तेज़ी बनेगी तो लॉन्ग टर्म का नजरिया लेके आपको मुहूर्त ट्रेडिंग में जरूर दाव लगाना चाहिए। आने वाले समय आपको डेफिनेटली अच्छा रिटर्न मिलेगा और साल दो साल में स्टॉक की प्राइस फिर से डबल भी हो सकती है। तो इन्वेस्टमेंट आपको कर लेना चाहिए। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.